उठो चराग उठाओ के आपताब चलाएं सरा कदम तो उठाओ के एक नाँ बनाएं उतारो पाउं से मेहंदी की ये पाउं जलते हैं उतर के रहपे देखो की ये पाउं चलते हैं क्योंकि जीना इसी का नाम है मैं.. मैं अमेरिका नहीं जा रही हूँ तो ये पार्टे क्यों कोई मसा हो रहे हैं तब कोई प्रॉब्लम है सावी नहीं भवी प्रॉब्लम नहीं है मैं.. मैं A&M की ट्रेनिंग के लिए जा रही हूँ A&M? ये क्या होता है? एक auxiliary nurse midwife जिसे हमारे गाव में नर्स पहंजी भी कहते हैं तू.. पहंजी बनने जा रही है? नहीं ना.. तू मजाज कर रही है ना? नहीं बुआ मैं A&M की ट्रेनिंग के लिए जा रही हूँ ओलाला.. नहीं.. नहीं.. इसका दिमाग खराब होगे? हाँ.. कल्यानी बिलकु ठीक कह रही है शायद इस तरह के लोगों का दिमाग किसी और मिट्टी का बना होता है आप लोगों से कुछ बात करनी आप लोगों से कुछ बात करनी प्लीज प्लीज रिलाक्स आज मैं तुम लोगों को एक कहानी सुनाना चाहता हूँ एक इंसां था हमारे इदेश का विरेश में जाके उसने खुब पढ़ाई की और फिर एक दूसरे मुल्क में उसे काम बना नया काम था, नया देश, नये लोग बहुत महिनद करनी पुड़ी अब दूसरे मुल्कों में जिन्दगी हमेशा आसान भी तो नहीं होगी मगर थे वो हिंदुस्तानी हार नहीं वार और खुब महनत की और धीरे धीरे उनकी वकालत ऐसी जमी ऐसी जमी की उनका नाम उनकी शोरत चारों और फ्यल गई और फिर एक दिन अपने देश अपने देश के लोगों का दर्द उनें बुकारने लगा सोते जागते उटते बैठते वो हमेशा यही सोचते थे कि इस मुल्क में रहकर मैं जो कुछ भी कर रह और ऊपोर में अपने लिए कर रहedar वो देश, उस देश की धरती जिसने मुझे इस काबिल बनाया, इस मुकाम पे पहुँचाया, उसके लिए मैंने क्या किया? कल्यानीम, तुम्हारे हिसाब से उन्होंने क्या किया हुगा? करना क्या है, खुब पैसा बनाया होगा, और कुछ देश के लिए दान दोनेशन भेज़ दिया होगा? बिल्दी, नहीं, वो सारे एशो आराम छोड़के, अपने देश, अपने देश के लोगों के लिए, उनका काम करने के लिए, वापस डॉटा है, ओलाला, सत्या नाश, वैसे इसाब थे कौन? ये थे मोहंदास करमचन गांधी, हमारे पापी जिन्हों ने हमारे देश में एक ऐसी आंधी ऐसी क्रांती पैदा की जिसने बरसों की गुलामी से हमारे देश को आजाद कर दिया अगर वह सिर्फ अपने बारे में सोशते हैं अपना नाम अपना काम अपने इज्जत अपनी शुहरत तो वह इस देश को कभी भी आजादी नहीं की दिलने की और बापू जानते थे कि अगर उन्हें लोगों को बदलना है तो सबसे पहले उन्हें खुद को बदलना है आधी धोती और चर्खे ने बदल दी लोगों की सोच उनका नजर यह अब भर दी उनके दिलों में उम्मीद और आशा के केड़ है और यह सिर्फ कुछ हजारों सेक्ड़ों में नहीं हुआ लाखों करोडों में गाओं गाओं में शहर शहर में हर जात में हर क्वाम में बापू एक कुशल सेना पती तो थे है वो एक बेतरीन सिपाही भी थे आजादी के सच्चे सिपाही तो प्यों तो जल्मीद के बाभी? तो लेक्षब के सिथ देना के सब्के है और यह treatment दोसबर्द के सब्सक्तीन प्त्सक्न हुआ झाजािए ओर ऑ्क्षिए कुछ उनत्व में है वह अब अब प्रेश एफ वाद प्रेश प्रेश नहीं कोशिश तो करो जो कुछ नहीं समस्थ तुम्हारे सामने तुम्हारी पामीर मेरी बेसे ती कर रहे ही और तुम वहापर अब मधूम वह सब गाउं मेरे रहने वाले लोग यहर के तौर तरीके नहीं समझते हो अब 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 जानते कि तुम शहर में अपना न्या पिस्मिश्न करना चाहते हो जो पिना मेरे पैसे दिये शुरू नहीं हो सकता अब मेंब अब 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 जानते हैं तुम्हारे पादर अमें पाबाँ हमारे यहां पर हुक्म ना मानने बाले को को ली मार देने का रवाज इसंतार पूरी से राइट Madhu, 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 तुम वो सब बाते छोड़ दो, तुम यहाँ परे साथ ऐसे एक एरे कहने पर और अब अपनी मर्दी से वापस चारेगा, I'm going back Madhu, please Oh, तुम, मिस्स वाइफ, धरम पत्मी जी, गुद बाइब, मचा है, आप हमारी महमाने, आप इस तरह जाएंगी तो बुरा लगी का, Madhu, अब तुम जाओ, please प्रभी, मैं तुम्हारी तरह, अपने पैसले नहीं बताते हैं अच्छी नो प्राइब, मुझे तुम पर बहुत तरह आ रहा है आप तुम्हारी में, या तुम्हारी बादा काईगे घर तो छोड़कर जा रहे हैं पर तुम्हें नहीं जाए भुछदंट के लिए। कर दो दो कर दो कर दो